Good morning to all. आज जो नया टॉपिक पढ़ रहे हैं उसके अंदर आप पढ़ने वाले हैं कोविड नाइन्टीन वैक्सीन। Corona virus की जो वैक्सीन आई है उसके बारे में आज पढ़ने वाले हैं। और Corona vaccine की जो वैक्सीन आई है वो इंडिया के अंदर 16 जनवरी 2021 को पूरा इंडिया के अंदर इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम स्टार्ट किया जा रहा है। ठीक है, तो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है उसके बारे में आज पढ़ने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो ध्यान से देखिए। देखिए सबसे पहले अपन इसके अंदर अपन जो पढ़ेंगे वो है introduction, indication, contraindication, route, age, age group, availability, volume, dose, storage temperature, efficiency, special precautions और साइड इफेक्ट। इसके बारे में आज अपना पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले अपने स्टार्ट करते हैं जो वैक्सीन का इंट्रोडक्शन की बात करें तो भारत निर्मित जो वैक्सीन है वो क्या है, कोविशील्ड और कोवैक्सीन। कोविशील्ड और कोवैक्सीन है। और ये को कोवैक्सीन है वो कौन बना रहा है, वो बना रहा है भारत बायोटेक एंड आईसीएमआर। ये दोनों कंपनी मिलकर के कोवैक्सीन बना रही है। ठीक है, कोविशील्ड के बारे में बात करते हैं। देखिए कोविशील्ड के बारे में बात करते हैं। ऑक्सफोर्ड एस्ट्रेजेनिका वैक्सीन नेम को कोविशील्ड, ठीक है ना, ये एक्स ऑक्सफोर्ड एंड एस्ट्राजेनेका ये दोनों यूनिवर्सिटी है, ब्रिटेन की यूनिवर्सिटी है। कहाँ की है, ब्रिटेन की। तो वहाँ की यूनिवर्सिटी है और इन्होंने क्या है कि ऑक्सफोर्ड और एस्ट्राजेनेका वैक्सीन बनाया है और इसको क्या नाम दिया है, कोविशील्ड नाम दिया है। ठीक है, ये इंडिया के अंदर, ये अपने इंडिया के अंदर सीरम इंस्टीट्यूट है जो पूना के अंदर है, पुणे के अंदर है, वहाँ पे ये मिलके बना रहे हैं। ठीक है, उसके बाद में जो देखिए यहाँ पे Bharat Biotech start work on the desi या made in India vaccine Covaxin. ठीक है ना, तो भारत बायोटेक एंड आईसीएमआर ये दोनों मिलकर के अपने जो वैक्सीन बना रहे हैं उसका क्या नाम दिया है, कोवैक्सीन। ठीक है, उसके बाद में देखिएगा कि ये फाइजर वैक्सीन भी बना रहे हैं जो ये बाहर की कंपनियां बना रही है, और मॉडर्ना जो अमेरिका की कंपनी है वो अमेरिका में दवाई बना रहे हैं। तो ये अपने इंडिया के अंदर जो भारत निर्मित वैक्सीन है वो है कोविशील्ड एंड कोवैक्सीन। तो आपको ध्यान रखना है कि <clears throat> Covishield क्या है, कितना एमएल देते हैं, क्या करते हैं, उसके बारे में अपन पढ़ रहे हैं। देखो ये Oxford and AstraZeneca Covid nineteen vaccine, ये अपने यूनिवर्सिटी का नाम है, उसके अकॉर्डिंग उन्होंने अपने वैक्सीन का भी नाम दिया है। ठीक है, दूसरा इंडिया के अंदर जो वैक्सीन जो बना रहे हैं ये ऑक्सफोर्ड और एस्ट्राजेनेका जो यूनिवर्सिटी है, ब्रिटेन की कंपनी है, और ये इंडिया के अंदर सीरम इंस्टीट्यूट प्राइवेट लिमिटेड है, वहाँ पे अपना बना रहे हैं, जो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, पुणे के अंदर, ठीक है। उसके बाद में बात करते हैं कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के बारे में। Vaccine given is the corona virus, ये कोरोना वायरस वाले उनको देते हैं, फ्लू लाइक सिम्टम होते हैं उनको देते हैं, जैसे कि एडिनो वायरस है। दूसरा है यूज फॉर द प्रोफिलैक्सिस, है ना, सेफ्टी के लिए, कि ताकि आगे फ्यूचर के अंदर कोरोना का वायरस या डिजीज न हो, उसके लिए ये दिया जाता है, ठीक है। उसके अंदर क्या करते हैं देखिएगा, सबसे पहले बात करते हैं कि कोरोना वायरस के जो डेड पार्टिकल्स होते हैं उससे बनाया जाता है, या inactivated particles of the virus are injected in the body. Inactivated particles होते हैं वो बॉडी के अंदर क्या करते हैं, इंजेक्टेड करते हैं, और इंजेक्ट करने के बाद में क्या होता है, देखो कोई भी वायरस बॉडी के अंदर एंट्री करता है तो हमारी बॉडी उनको पहचान लेती है और उनके अगेंस्ट एंटीबॉडी का फॉर्मेशन करते हैं। Body produce antibodies in response to the virus, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी एंटीजन, कोई भी एंटीजन बॉडी के अंदर एंट्री करता है तो corona vaccine दे रहे हैं तो उसके अंदर जो <coughs> corona vaccine दे रहे हैं तो जैसे ही एंटीजन एंट्री हुआ तो उसके प्रति क्या बोल बनेगी, एंटीबॉडी, एंटीबॉडी का फॉर्मेशन होगा और उस जो पैथोजेनिक ऑर्गेनिज्म है उसको क्या करेगा, डिस्ट्रॉय कर देगा, ठीक है। तो ये उसमें काम होता है। उसके बाद में बात करते हैं कि corona vaccine दे रहे हैं उसके कौन-कौन सी कंडीशन के अंदर वैक्सीन को कॉन्ट्रा इंडिकेशन माना है, नहीं देना है, ठीक है। तो सबसे पहले कॉन्ट्रा इंडिकेशन की बात करते हैं जिसके अंदर अपन रहेगा person with history of, person की क्या-क्या हिस्ट्री होती है तो उसको कॉन्ट्रा इंडिकेशन या नहीं देते हैं। सबसे पहला है एनाफाइलेक्सिस या allergic reaction to previous dose of COVID nineteen vaccine. यदि पहले जो वैक्सीन दिया है कोविड नाइन्टीन का उसकी वजह से उनको एलर्जी हुआ है तो नेक्स्ट टाइम उनको नहीं देना है। दूसरा इमीडिएट या delay onset anaphylactic reaction, anaphylaxis allergic reaction, यदि किसी पेशेंट को एलर्जिक रिएक्शन है तो भी नहीं देना है। इंजेक्टेबल थेरेपी से कोई दिक्कत हो रहा है तो भी उनको नहीं देना है। फार्माकोलॉजिकल प्रोडक्ट फूड आइटम, उनके जितने भी फार्माकोलॉजिकल प्रोडक्ट होते हैं उससे उनको एलर्जी है तो भी नहीं देना है। Pregnancy and lactation very very important है कि प्रेगनेंसी और लैक्टेशन के अंदर भी नहीं देना है। स्पेशल प्रिकॉशन क्या रखना है, देखिए इसमें लिखा हुआ है, vaccine should to administer with the cautions in person with the history of bleeding या कोगुलेशन डिसऑर्डर, जो ब्लीडिंग डिसऑर्डर वाले हैं या कोगुलेशन डिसऑर्डर है, उन लोगों को क्या है कि थोड़ा सावधानी पूर्वक दिया जाना चाहिए। इसके ऊपर स्पेशल विशेष ध्यान रखना है। Following condition are not, seven point है, following condition are not contraindicate for vaccine nineteen, ठीक है ना। कौन कौन सी कंडीशन के अंदर कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं है उसके बारे में देखो। लिखा हुआ first history of severe acute respiratory covid corona virus second, तो या R T P C R positive है, तो मान लीजिए कोरोना पॉजिटिव है उनको भी दे सकते हैं। हिस्ट्री ऑफ क्रोनिक डिजीज लंबे टाइम से, जैसे हार्ट है, हार्ट डिजीज है, किडनी किडनी है, डायबिटीज़ वाले पेशेंट है, उनको भी दे सकते हैं। और इम्यूनो डेफिशिएंसी जैसे एस आई वी वाले हैं, तो जो इम्यूनो डेफिशिएंसी है बॉडी के अंदर इम्यूनिटी की पावर कम है तो उस कंडीशन के अंदर भी दे सकते हैं, ठीक है ना। तो इसके अंदर मैंने आपको कॉन्ट्रा इंडिकेशन लिखाया है, ये, ये सिक्स पॉइंट है वो कॉन्ट्रा इंडिकेशन है। और उसके बाद में following condition are not contraindicate, ये कंडीशन है वो कॉन्ट्रा इंडिकेशन के अंदर नहीं है, इसमें दे सकते हैं, ठीक है। तो इसका आपको ध्यान में रखना है। दूसरा है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है वो कौन से रूट से जाएगी, वो है इंट्रामस्कुलर, इंट्रामस्कुलर अपर आर्म है ना, अपर, अपर आर्म, तो अपर भुजाओं पे लगाया जाता है, ठीक है। तो ये आपको रूट आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है ऑथराइज्ड एज ग्रुप। अभी जो परमिशन मिला है वो only for eighteen year and avail eighteen year, ठीक है ना। तो इसके अंदर क्या है कि 18 साल से ऊपर, 18 ईयर एंड एबो, यहाँ पे लिख लेना एबो एंड एबो, ठीक है ना, only for 18 year and above, है ना, 18 साल तथा उसके बाद में जितने भी एज हैं उनको लगाया जाना चाहिए, जो चिल्ड्रन के अंदर अभी तक परमिशन नहीं दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे उसके बाद में लिखा हुआ है availability, availability in vial liquid form, है ना, लिक्विड फॉर्म के अंदर है, वाइल के अंदर है, और बहुत जगह पे एम्पुल के अंदर भी बन रही है, बट अभी तक वाइल के अंदर ही मिल रही है, ठीक है। उसके बाद में वॉल्यूम की बात करें, कितना लगाना है, लगाना कितना है, लगाना कितना है, zero point five M L, zero point five M L लगाना है। और एम्पुल है, उस एम्पुल के अंदर, एम्पुल है उसके अंदर ten M L and twenty M L medicine आती है, ठीक है ना, टेन एम एल और twenty M L. Ten M L वाला है तो वो कोविशील्ड, कोविशील्ड है वैक्सीन है, उसके अंदर टेन एम एल है, और कोवैक्सीन है उसके अंदर है ट्वेंटी एम एल का वॉल्यूम रहता है, ठीक है। दूसरा देखिएगा कि वॉल्यूम की बात करें तो अपने zero point five M L देंगे, डोज की बात करें तो दो डोज देंगे, ठीक है ना। अब कब कब देंगे उसके बारे में बात करते हैं। देखिएगा दो डोज The Covid vaccine is given two shot, है ना, दो शॉट लगेगा। Second shot is given three to four week after the first dose of the vaccine. इसका मतलब है कि एक वैक्सीन दे दिया, उस वैक्सीन के बाद में फोर वीक के बाद में दूसरा वैक्सीन पड़ेगा। इसका मतलब है कि इसके बीच में जो गैप है वो twenty days, twenty eight days है ना, ट्वेंटी एट डेज के बीच में ये देना है, ठीक है ना। कम से कम फोर्टीन डेज का गैप होना चाहिए। ध्यान रखना है कि दो डोज के बीच में कितना गैप होना चाहिए इस वैक्सीन के अंदर, फोर्टीन डेज का। बहुत सारे जितने भी इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम होते हैं या इम्यूनाइजेशन वैक्सीन होते हैं उनके बीच में कितना इंटरवल होना चाहिए, वन मंथ का, वन मंथ का इंटरवल होना चाहिए, ठीक है ना। तो बहुत सारे इनका गैप ड्यूरेशन फोर्टीन डेज लिखा हुआ है, बट Corona vaccine के अंदर जो लिखा हुआ है वो है ट्वेंटी एट डेज के बाद में। मान लीजिए आज वैक्सीन दिया है तो आज के ट्वेंटी एट डेज के बाद में दूसरा शॉट पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद में इम्यूनिटी पावर की बात करें तो for one year not love life long, है ना। Corona vaccine है जो बनाई है अभी तक nine to twelve month, nine to twelve month के लिए इसकी इम्यूनिटी पावर रहेगी। उसके बाद में हर एक साल के बाद में वापस टीका लेना पड़ेगा। अभी तक की कंडीशन ये है, बाद में लेटेस्ट रिसर्च होगा और उसके बाद में इसकी इम्यूनिटी बढ़ सकती है। उसके बाद में देखिएगा स्टोरेज टेम्परेचर की बात करें तो दो से आठ डिग्री सेल्सियस तक ये इसके अंदर स्टोरेज करके रख सकते हैं। इफिशियंसी की बात करते हैं, vaccine produced in India have 70 to 75 efficiency and 90 to 95 percent safe. मतलब इफिशियंसी का मतलब है कि ये कितना असरदार है, ठीक है ना। तो मान लीजिए <clears throat> ये हंड्रेड परसेंट है, उसमें से सेवेंटी फाइव परसेंट तक ये असरदार है, मतलब कारगर है, ये काम आती है, ठीक है। दूसरी सेफ की बात करें कि 90 से 95 परसेंट ये सेफ है, किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं होता है। और कुछ कंडीशन लागू हो जाती है जिसमें ओल्ड एज होते हैं, जिसके अंदर सीवियर जो दूसरे डिजीज़ उनको होती है और ओल्ड एज होते हैं तो उनको थोड़ा अनसेफ महसूस होता है, बट सेफ की कंडीशन है 90 टू 95 परसेंट। वैक्सीनेशन की बात करें, vaccination for first phase, sorry first phase देखो अभी इतने जल्दबाजी के अंदर वैक्सीनेशन इंडिया के अंदर आई है, इसलिए एक कैटेगरीज वाइज इन सभी लोगों को देने का टारगेट किया गया है। तो सबसे पहले जो फर्स्ट फेज के अंदर जो वैक्सीनेशन होगा वो कौन-कौन लोगों को होगा, जिसके अंदर फ्रंटलाइन वर्कर या हेल्थ वर्कर होते हैं उनको, जैसे डॉक्टर है, नर्स है, पैरामेडिकल स्टाफ है, फोर्थ ग्रेड है, सफाई कर्मी है, आशा सहयोगी है, डिफेंस फोर्स जिसमें पुलिस पुलिस वुलिस सब आएंगे, and other all supportive member होते हैं जो कोविड नाइन्टीन की बीमारी है उनको रोकने के लिए रात दिन काम कर रहे हैं, उन लोगों के लिए फर्स्ट फर्स्ट डोज लगेगी। ठीक है, तो ये जो फ्रंट लाइन जो वर्कर है, जो सबसे पहले उस कोरोना वायरस के प्रति या उस मरीजों के डायरेक्ट कांटेक्ट में आते हैं, उन लोगों को पहले लगेगी और उसके बाद में धीरे धीरे सेकेंड फेज आएगा और थर्ड फेज आएगा, उनमें सब लोगों को लगेगी। Side effect of the COVID nineteen vaccine की बात करें, देखो साइड इफ़ेक्ट की जहाँ बात आती है, जितने भी वैक्सीनेशन है उसके हर कुछ ना कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलेगा आपको। तो ऐसा कोई घबराने की बात नहीं है कि साइड इफ़ेक्ट में क्या होगा क्या नहीं। एक पीसीएम की टेबलेट होती है उसके अंदर भी साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो ये वैक्सीन है, वैक्सीन के अंदर हल्का फुल्का साइड इफ़ेक्ट होता है, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो क्या क्या होगा देखिएगा। साइड इफेक्ट के अंदर inject injection site pain and swelling, injection site में पेन और स्वेलिंग हो सकता है, उस पर्सन को हेडेक हो सकता है, फटीग वीकनेस आ सकती है, फीवर हो सकता है, बॉडी एक हो सकता है, abdominal pain, nausea, vomiting, dizziness, tremors, cold, cough और मेलेजिया। मेलेजिया का मतलब है मस्कुलर पेन, है ना, मस्कुलर मस्कुलर पेन या मसल्स के अंदर पेन हो सकता है। तो ये बेसिक साइड इफ़ेक्ट है, तो इसे घबराने की कोई बात नहीं है। जितने भी वैक्सीनेशन होते हैं उसके अंदर कुछ न कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है। तो ये था आपके कोविड नाइन्टीन वैक्सीन, उसके बारे में आज अपने डिटेल से बात किया। Thanks to all, आज इतना ही, धन्यवाद।